नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमे।
हम अपने स्वतंत्रता की, स्वतंत्र भारत की कल्पना इसी प्रकार से करते हैं और ऐसे भारत को खड़ा करने वाला समाज कैसा होना चाहिए, उसमें भी कोई अलग बात मैं नहीं करता हूं। अपने समाज के किन दोषों का निपटारा होना चाहिए, इसके बारे में महात्मा जी ने सात सामाजिक पापों की बात की है। उन पापों को अपने जीवन से निपट कर हटाना पड़ेगा, उसके लिए स्वयं को संस्कारित होना पड़ेगा। व्यक्ति निर्माण का काम उसी लिए चलता है। वो सात सामाजिक पाप गांधी जी क्या कहते हैं? Wealth without work, pleasure without conscience, conscience, knowledge without character, commerce without morality, science without humanity, religion without sacrifice, politics without principle. आप चारों ओर अपने जीवन में नजर डालेंगे समाज के, स्वतंत्रता के बाद बहुत कुछ अच्छा हुआ है, लेकिन ये भी सर्वत्र दिखता है। इसको निपटे बिना उस स्वतंत्रता का संपूर्ण फल प्राप्त होना कठिन है और इसके लिए संपूर्ण समाज को जुड़कर प्रयास करने पड़ेंगे, क्योंकि ये सारे पाप बाहर नहीं रहते, ये अपने मन में रहते। अपने मन से लेकर तो सारे देश के आकाश को साफ करने का काम हमको करना पड़ेगा। प्रारंभ अपने से करना पड़ेगा। उस प्रारंभ करने के लिए संघ सबको बुलाता है। संघ का आह्वान यही है, इस अपने पवित्र मातृभूमि का भाग्य बदलने के लायक बनो, सबको बनाओ, और फिर हम सब मिलकर तय करेंगे सामूहिक विचार से, जो तय होगा वो होगा, शक्ति बनेगी वैसी हमारी। यह संघ का मंतव्य है। वैसे समझने भी बड़ा बड़ा कठिन जाता है एकदम। आज की दुनिया में कोई अच्छा काम कोई करने गया तो लोग पहले पूछते ही क्यों कर रहा है, ऐसी शंकित अवस्था समाज मन में है, इसलिए भी कठिन जाता है। जानबूझकर अंधकार भ्रम उत्पन्न करने वाले लोग भी काम करते हैं, उनका भी भला हो, उनके बारे में हमारी भावना बुरी नहीं है, उनका टेढ़ापन चले जाए, इतनी प्रार्थना है ज्ञानेश्वर महाराज के शब्दों में। लेकिन ऐसा होने के कारण इसको समझना पड़ता है। एक बार हमने सोचा कि प्रमुख लोगों को बुला के ये बात साफ साफ आपके सामने रखी जाए कि संघ क्या करना चाहता है, क्यों करना चाहता है, संघ क्यों हिंदुत्व की बात करता है और संघ के सामने भारत का विजन क्या है। वो चारों बातें मैंने आपके सामने रखी है।
मैं चाहता हूं कि ये सारा सुनकर आपके मन में कुछ स्पष्टता करने के लिए या कुछ और समझने के लिए कोई जिज्ञासाएं आई हो, आप प्रश्न पेटी में डाल दीजिए। अब कितने प्रश्न आएंगे और के समय में उसका निपटारा कितना हो सकेगा ये मैं नहीं बता सकता, लेकिन जितना अच्छा और जितना अधिक हो सकेगा उतना करने का हम प्रयास करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।
हम हैं hindusthan samachar। हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें।